तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का kinjalclasses के इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस क्लास में हम देखेंगे BSc Secand year zoology का सिलेबस। किसका? BSc second year. BSc second year में हम जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी, जूलॉजी का क्या देखने वाले हैं? जूलॉजी का सिलेबस देखने वाले हैं। क्यों हम सिलेबस देखने वाले हैं? क्योंकि हमसे ये, हमको ये पता लग जाएगा कि हमें सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है और जिस प्रकार से आप पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेसन बोलना चाहूँगा because कि आप बीएससी फर्स्ट ईयर में अच्छे अंकों से प्राप्त हुए हैं। तो चलिए देखते हैं सिलेबस को। देखिए पहली बात मैं आपको बताऊं, तीन पेपर आपके होंगे जूलॉजी के। कितने पेपर होंगे? तीन पेपर होंगे और तीन में हम तीनों पेपरों का सिलेबस डिस्कस करेंगे। आप, आ, इस क्लास में हम जूलॉजी का सिलेबस डिस्कस, डिस्कस करेंगे और जो आगे आने वाली नेक्स्ट क्लास में हम बॉटनी का सिलेबस डिस्कस करेंगे। किसका? बॉटनी का, बॉटनी का सिलेबस डिस्कस करेंगे, ठीक है। पर उसके बाद आप केमिस्ट्री का दूसरे चैनल पर देख लेना या आपको इसी चैनल पर केमिस्ट्री का भी सिलेबस डिस्कस करा दिया जाएगा। अगर आप बीएससी फर्स्ट सेकंड ईयर में हैं तो आपकी क्लासें भी इस चैनल पर आने वाली हैं। इस पर क्लासें चलने, क्लासें आने वाली हैं। बीएससी सेकंड ईयर का आपकी पूरी टोटल क्लासें दे दी जाए, दे, दे दी जाएंगी, क्योंकि जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके और आप अपने अच्छे अंक, अंक प्राप्त करें। तो चलिए क्लास सिलेबस को करते हैं स्टार्ट, अपनी क्लास को करते हैं स्टार्ट। तो हम पहला पेपर देखने वाले हैं जूलॉजी का। कौन सा पेपर? जूलॉजी का पहला पेपर स्टार्ट करते हैं। तो पहले पेपर में आपको पढ़ना पड़ेगा कॉर्डेटा। क्या पढ़ोगे इस पेपर में? सबसे पहले आप पढ़ोगे कॉर्डेटा। कॉर्डेटा में जो पहली यूनिट है आपकी, कौन सी पहली जो यूनिट है, पहली यूनिट कौन सी है? फाइलम। तो पिछली प्रीवियस में आपने पढ़ा होगा नॉन कॉर्डेटा और सेकेंडरी में आप पढ़ोगे क्या? कॉर्डेटा पढ़ोगे। तो आपने नॉन, नॉन कॉर्डेट पूरा कंप्लीट कर लिया है और अब आप प्लेस करेंगे कहाँ पर? कॉर्डेटा की तरफ। तो Chordata, phylum Chordata, phylum Chordata, Chordata का हम क्या देखेंगे? इंट्रोडक्शन देखेंगे, यानी उसका परिचय देखेंगे। कॉर्डेटा किस, जिस प्रकार से आपने प्रीवियस में यानी class बीएससी फर्स्ट ईयर में आपने नॉन कॉर्डेट का इंट्रोडक्शन पढ़ा था। नॉन कॉर्डेट कौन कौन से आपके प्रोटोजो आ गए, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा और प्लेटी एलिमेंट, एस के एलिमेंट, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा। तो ये कौन से नॉन कॉर्डेटा हैं। तो आपके आपका अब आप क्या पढ़ोगे? कॉर्डेटा पढ़ोगे। कॉर्डेटा में जैसे आपका हेमी कॉर्डेटा, पहले पहला आपका चैप्टर है उसमें आपको इंट्रोडक्शन पढ़ोगे, और दूसरा जो चैप्टर है उसमें phylum Hemichordata. Hemi hemi means आपका होता है हाफ, हेमी मीन्स क्या होता है बेटा?
हेमी मीन्स क्या होता है? हाफ होता है। और इसमें हेमी कॉर्डेटा, और इसमें मतलब कहने का मतलब ये है हमें इसमें कॉर्डेटा के कुछ लक्षण मिलेंगे और कुछ आपको मिलेंगे किसके? नॉन कॉर्डेट के लक्षण इसमें मिलेंगे हेमी कॉर्डेटा में। तो हेमी कॉर्डेटा में आपको देखने को मिलेगा तीसरा चैप्टर है वो है आपका बेलोनोग्लोसिस। बेलोनोग्लोसिस किसमें आता है? हेमी कॉर्डेटा के अंदर आता है। तो इसमें एनिमल जो हम पढ़ेंगे हेमिकॉर्डेटा में कौन सा पढ़ेंगे? वो बेलानोग्लोसिस पढ़ेंगे। और आपका जब सब फाइलम सेफेलोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा का मतलब होता है उसका सिर धसा हुआ होता है, किसमें? नेक में। नेक में सिर धसा हुआ धसा हुआ होता है, वो किस, वो किसके अंतर, अंतर्गत आता है? वो सेफेलोकॉर्डेटा के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार का जो देखने का जो एनिमल मिलेगा तो वो ब्रैंकियोस्टोमा मिलेगा। क्या मिलेगा? ब्रैंक, ब्रैंकियोस्टोमा। ब्रैंकियोस्टोमा का दूसरा नाम एम्फिऑक्सस है। क्या एम्फिऑक्सस है? तो इसे क्या कहते हैं? इसे एम्फिऑक्सस या ब्रैंकियोस्टोमा कहते हैं। और देखिए कॉर्डेटा के करेक्टर जैसे आपको नोट नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगी, बैक पीठ पर जिस प्रकार से बैकबोन पाई जाती है वो किसमें पाई जाती है? कॉर्डेटा का ये लक्षण होता है। और फैलेंजियल गिल्स किसमें पाई जाती हैं? कॉर्डेटा में पा, पाई जाती हैं। तो आपने प्रीवियस में क्या पढ़ा था? पढ़ा था नॉन कॉर्डेट पढ़ा था, और इसमें हम कॉर्डेट को स्टडी करेंगे। तो जो आपकी दूसरी यूनिट है, चलिए दूसरी यूनिवर्सिटी के दूसरी यूनिट की तरफ हम मूव होते हैं। तो इसमें सब फाइलम पढ़ने वाले यूरोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा में जो आपको जब आप एनिमल पढ़ोगे तो क्या पढ़ोगे? हार्डमानिया। इसमें क्या है? हार्डमानिया में क्या होते हैं? दो पेस मेकर होते हैं। क्या होते हैं? दो पेस मेकर पाए जाते हैं। हार्डमानिया कुछ इस तरीका इस तरीके से होती है और ये पेस मेकर होते हैं। यहाँ से अपना फूड इनटेक करती है और यहाँ से अपना निकालती है, और इसी प्रकार से पानी को ये इंजेक्ट करती है और इस प्रकार से एग्जेक्ट पानी करती है अपनी वाटर को। तो ये इसे समुद्र की पिचकारी भी कहते हैं इसे। तो आपकी जो तीसरी यूनिट है, तीसरी यूनिट कौन सी है? सुपर क्लास। सुपर इसमें पढ़ेंगे सुपर क्लास। सुपर क्लास में हम पढ़ेंगे फिशेज यानी मछलियों को, मछलियों का हम अध्ययन करेंगे इसमें। और आपकी क्लास चैप्टर दो है यूनिट तीसरी में, उसे पढ़ेंगे एम्फीबिया। एम्फीबिया यानी ऐसे एनिमल्स जो पानी में और किसमें, पानी, पानी और लैंड पर, वाटर एंड लैंड पर दोनों पर अपना जीवन व्यतीत करते हैं, उसे एम्फीबिया के अंतर्गत अंतर्गत उन्हें रखा जाता है। इसे हिंदी में उभयचरम कहते हैं। और जो फर्स्ट एनिमल कॉर्डेट में, कॉर्डेट में फर्स्ट एनिमल वाटर में कौन थे? फिशेज थी। और पानी और पानी और स्थल पर कौन थे? एम्फीबिया थे। तो अब उसके बाद जो अगला जो अगला जो आपका जो चैप्टर है वो है न्यूटनी। न्यूटनी मीन्स मतलब उसके लार्वा में, लार्वा में क्या होते हैं? रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन लार्वा में लार्वा एडवांस होता है और इसका जो जो इसका कह सकते हैं जैसे फुल एनिमल होता है, पूरा एनिमल होता है, उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रिड्यूस हो जाते हैं और लार्वा में प्रेजेंट होते हैं, वो हम न्यूटनी के अंतर्गत पढ़ते हैं। क्लास रेप्टेलिया, रेप्टेलिया पूर्ण तरीके से स्थली थे, पूर्ण तरीके से कैसे थे, स्थली थे, और इन्हें रेप्टाइल के अंतर्गत रखा गया। रेप्टाइल में आपके छिपकली और स्नैक्स जो रेप्टाइल में आते हैं। और, और हम तीसरी यूनिट में क्या पढ़ेंगे, स्नैक पढ़ेंगे और स्नैक बाइट करते हैं, स्नैक बाइट करता है, कौन सा स्नैक पॉइजन है और कौन सा स्नैक नॉन पॉइजन है, वो इस प्रकार की हम स्टडी इसमें करेंगे। तो क्लास है और इसमें नेक्स्ट क्लास है आपकी एविज। एविज में हम बर्ड्स को पढ़ेंगे, इसमें फोर चैम्बर हार्ट पाया जाता है और इसमें, इसमें फोर चैम्बर हार्ट पाया जाता है। और अगला चैप्टर है क्लास मैमेलिया। मैमेलिया में अप, अपन तुम आते हैं, यानी ह्यूमंस एंड एनिमल्स जितने होते हैं, जानवर होते हैं, वो मैमेलियंस के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं। फिर उसमें हम पढ़ेंगे डेंटल डेंटेशन इन मैमल्स, यानी उसकी दंत सूत्र पढ़ेंगे जितने एनिमल्स हैं उनका। तो आपके पहला पेपर में कितनी चीज़ हो गई, आपको पहला पेपर हमने कंप्लीट आपको बता दिया, अब दूसरा पेपर हम नेक्स्ट स्लाइड में बताएंगे।